तो हेलो एंड welcome again दोस्तों। भाई साहब एडवांस बुकिंग में ये हाल होगा मैंने सोचा ना था। देखो शुरुआत तो OMG 2 की स्लो हुई थी, लेकिन आफ्टर यस्टरडे मूवी ने हाई पीक पर रफ्तार पकड़ ली है और जबरदस्त एडवांस कलेक्शन कर रही है। इसी के साथ gadar 2 का तो अलग ही हाइप चल रहा है। ये फिल्म सेल्फी का रिकॉर्ड तोड़ चुकी है अभी तक, साथ में पठान का भी एडवांस बुकिंग का रिकॉर्ड तोड़ दिया है अपने पहले छः दिन का, और केजीएफ का रिकॉर्ड भी तोड़ने को जा रही है। दोस्तों आज बात करेंगे दोनों फिल्मों में एडवांस के क्या हाल चल रहे हैं, पहले दिन कौन कितनी बड़ी ओपनिंग ले सकता है, टोटल कितनी कमाई कर सकती है बॉक्स ऑफिस में कौन सी फिल्म। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना अगर आप भी सनी पाजी और अक्षय पाजी के डाई हार्ड फैन हैं और दोनों फिल्मों का काफी लंबे समय से इंतजार कर रहे थे तब। लेकिन इससे पहले वीडियो को एक लाइक और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए शुरू करते हैं। बात करेंगे पहले OMG 2 की। जी हाँ दोस्तों, पहला तो ये कि जनता को ट्रेलर पसंद आया, काफ़ी पसंद आया। जितने भी सोशल मीडिया हैंडलर हैं सभी ने पॉजिटिव रिव्यू भी दिए ट्रेलर को, और मैं खुद पर्सनली बोलूँ तो यस, ट्रेलर में ऐसा कुछ नहीं है जिससे लोगों की फीलिंग्स को हर्ट हो, जिससे हिंदू धर्म को कुछ नुकसान हो या जिससे हिंदू धर्म को कुछ कहा गया हो। उल्टा सनातन धर्म को बहुत ऊंचा दिखाने पर जोर दिया जा रहा है। इसमें पंकज त्रिपाठी का डायलॉग है, जब पूरी दुनिया करवट ले रही थी तब हमारा सनातन धर्म रफ्तार पकड़ रहा था। तो यस, एक बार फिर कहूँगा ट्रेलर वाकई बहुत शानदार था। इसी के साथ अगर बात करें एडवांस बुकिंग की तो यस, पहले तीन दिन में OMG 2 की एडवांस बुकिंग स्टार्ट हो चुकी है और कल एंड ऑफ the day तक मींस पहले तीन दिन का एडवांस बुकिंग कलेक्शन लगभग छियासी लाख रुपए तक कर लिया था। और आज एंड ऑफ the day तक ये आंकड़ा एक करोड़ बीस लाख के ऊपर पहुंच जाएगा डेफिनेटली, क्योंकि आफ्टर सूर्यवंशी चाहे बच्चन पांडे हो गई हो या फिर रक्षाबंधन फिल्म हो गई हो, कठपुतली हो गई हो, कोई भी फिल्म OMG 2 की तरह एडवांस में कमाल नहीं दिखा पाई जैसा अक्षय पाजी की ये फिल्म दिखा रही है। तो यस दोस्तों, जनता पसंद कर रही है और यहाँ से अक्षय पाजी को एक सॉलिड कमबैक हो सकता है। इसी के साथ दोस्तों मूवी को लगभग दो हज़ार स्क्रीन पर रिलीज करा जाना है और जिस हिसाब से जनता की तरफ से मूवी को इतना प्यार मिल रहा है, जिस हिसाब से रिव्यू मिल रहे हैं और जिस हिसाब से एडवांस में कलेक्शन कर रही है फिल्म, मूवी लगभग पंद्रह करोड़ तक की सॉलिड ओपनिंग ले सकती है अपने पहले दिन और life time box office collection के मामले में दो सौ करोड़ का आंकड़ा आराम से पहुंचा सकती है। लेकिन बात करें दूसरी फिल्म यानी gadar 2 की, तो जी हां दोस्तों, gadar 2 को जनता से काफी प्यार मिल रहा है, जिसका जीता जागता सबूत हमें पांच दिन पहले ओपन एडवांस बुकिंग से सीधा पता लग रहा है। लोग दबा के फर्स्ट डे फर्स्ट शो का टिकट खरीद रहे हैं और अभी तक gadar 2 ने सिर्फ एडवांस से अपने पहले छह दिन में लगभग तीन करोड़ पैंसठ लाख से ऊपर का कलेक्शन कर लिया है, जो कि एक ह्यूज नंबर है। और आज अपने एंड ऑफ the day तक एडवांस में टोटल लगभग साढ़े चार से पाँच करोड़ तक का कलेक्शन आराम से कर ले जाएगी मूवी। इसी के साथ दोस्तों मूवी को लगभग दो हज़ार से पच्चीस सौ स्क्रीन मिलने वाली हैं और एक्सपर्ट द्वारा मोटा मोटा आंकड़ा ये भी लगाया जा रहा है कि मूवी ग्यारह अगस्त से पहले यानी रिलीज से पहले सिर्फ एडवांस से बीस करोड़ से बाईस करोड़ तक का कलेक्शन कर सकती है, जो कि एक ह्यूज नंबर है। बात करें कितने टिकट gadar 2 ने बेच दिए हैं तो लगभग एक लाख से ऊपर टिकट ये अभी तक बेच चुके हैं।
नो डाउट दोस्तों OMG 2 के सामने gadar 2 एक तरफा कलेक्शन करके ले जाएगी बॉक्स ऑफिस में और फैमिली वाली ऑडियंस पसंद भी gadar 2 को ही करेगी, क्योंकि OMG 2 की एक छवि वहां से खराब हो रही है कि मूवी को ए सर्टिफिकेशन के दायरे में रिलीज करा जाना है। तो जो फैमिली टुगेदर वाली ऑडियंस है वो स्विच करके gadar 2 में ही आना पसंद करेगी, क्योंकि gadar 2 family drama action से भरी पारिवारिक मूवी है। इन्हीं सब आंकड़ों को देखा जाए तो मूवी अपने पहले दिन में अब 30 से 35 करोड़ से ऊपर का कलेक्शन करने से किसी का बाप नहीं रोक पाएगा इसको, क्योंकि कल तक जो आंकड़ा 25 से 30 करोड़ का था अब 5 करोड़ एक्स्ट्रा बढ़ चुका है इसकी एडवांस कलेक्शन के रिपोर्ट को देखकर। और पूरी दुनिया से पहले दिन का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन लगभग 50 करोड़ तक आराम से टच कर सकती है और पहले 5 दिन में ही बिगेस्ट ग्रॉसर बनकर उभरेगी ये मूवी। इसी के साथ दोस्तों पूरी उम्मीद जताई जा रही है कि मूवी लगभग में लगभग 350 करोड़ का life time box office collection आराम से कर पाएगी। दोस्तों मैंने बहुत बोल लिया, अब आपकी बारी। आपको क्या लगता है gadar 2 और OMG 2 में ब्लॉकबस्टर हिट कौन सी फिल्म होने वाली है, कौन सी फिल्म ज्यादा बिजनेस करके जाएगी? क्या अक्षय पाजी gadar 2 को खदेड़ देंगे? फटाफट नीचे कमेंट बॉक्स पर अपनी राय जरूर शेयर करके जाना। बाकी मूवी रिव्यू और बॉक्स ऑफिस से जुड़ी सभी अपडेट्स के लिए और बॉलीवुड, हॉलीवुड और साउथ फिल्मों की अपडेट्स के लिए हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहना। और अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, दूसरा अंगूठे वाला बटन दबा के वीडियो को लाइक जरूर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।